तो सबसे पहले यहाँ पे आप प्रूफ देख लीजिए, कोटक महिंद्रा बैंक के द्वारा हमें सात लाख पचासी हजार रुपए का लोन, वो भी छह साल के लिए मिला है और इस पैसे को हम एक क्लिक के अंदर अपने बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर कर सकते हैं। वेल गाइस, अगर आपको भी पैसे की रिक्वायरमेंट है और यहाँ पे आप लोन लेना चाहते हैं तो पहले के वीडियोस में मैंने आपको बहुत सारे लोन एप्लीकेशंस बताया था जिससे आप लोन ले सकते हैं, लेकिन आज का ये वीडियो थोड़ा अलग होने वाला है क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम आपको कोटक महिंद्रा बैंक से कैसे personal loan लेते हैं वो कंप्लीट स्टेप्स सिखाने वाले हैं। देखिए, अगर हम कोटक महिंद्रा बैंक के बारे में बात करें, यहाँ पे आप पांच लाख रुपए तक का लोन इंस्टेंट ले सकते हैं जो कि आप पांच मिनट के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिरी तक वॉच कीजिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद कोटक बैंक से कैसे लोन लेते हैं, आपका ये जो कंफ्यूजन है वो हमेशा हमेशा के लिए खत्म होने वाला है। तो चलिए फटाफट से कैसे लोन अप्लाई करते हैं, ए टू जेड जो प्रोसेस है वो हम सीख लेते हैं। तो देखिए, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर हमने आपको kotak bank personal loan apply का लिंक दिया है। अब आपको इधर उधर भागने की जरूरत नहीं है, डिस्क्रिप्शन ओपन कीजिएगा और वहां पे आप लिंक पे क्लिक कीजिएगा। एक जो डाउट है वो आपके मन में बना रहता है कि क्या हमारा कोटक बैंक पे अकाउंट रहेगा तभी हमको लोन मिलेगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। आपका कोटक बैंक में अकाउंट हो या फिर नहीं हो, इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, आप यहाँ पे लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, हमारे केस में हमारा कोटक महिंद्रा बैंक के अंदर कोई भी अकाउंट नहीं है, तो सिंपली हम नो पे क्लिक करेंगे। अगर आपका खाता है तो यहाँ पे आप यस कर सकते हैं। जैसे ही आप ये स्टेप्स कंप्लीट करते हैं, तीन स्टेप्स के अंदर आपका लोन अप्लाई होगा। पहले स्टेप के अंदर आप अपना एप्लीकेशन सबमिट करेंगे, दूसरे ऑप्शन के अंदर आपको ऑफर शो होगा कि आप कितने लोन अमाउंट के लिए यहाँ पे एलिजिबल हैं, और थर्ड स्टेप के अंदर डिसबर्सल हो जाएगा, मींस पैसे आपके बैंक अकाउंट के अंदर क्रेडिट कर दिए जाएंगे। तो चलिए कंप्लीट जो स्टेप्स है वो हम सीख पाते हैं। फर्स्ट स्टेप के अंदर यहाँ पे आपका फुल नेम पूछा जाता है, तो आपके पैन कार्ड पे जो आपका नाम मेंशन है वो आप यहाँ पे फिल करेंगे। नीचे आपको अपना मोबाइल नंबर फिल करना है। एक चीज मैं आपको क्लियर कर दूं कि आपको यहाँ पे अपना वही मोबाइल नंबर देना है जो आपके आधार कार्ड या फिर पैन कार्ड से जुड़ा हो, क्योंकि इससे आपको एक अच्छा अमाउंट देखने को मिल जाता है। नीचे आपको बताना है कि आपका सिटी कौन सा है। यहाँ पे कुछ फेमस सिटीज मेंशन किया गया है, अगर आपका नहीं है तो आप अदर्स वाले आइकन पे क्लिक करके मैनुअली अपना सिटी भर सकते हैं। वही आपको नीचे अपना ईमेल आईडी बताना है कि आपका ईमेल आईडी क्या है। नीचे आप आएंगे तो आपको एम्प्लॉयमेंट टाइप में बताना है कि आप सैलरीड हैं या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, जो भी है आप यहां से सेलेक्ट करेंगे। और सबसे नीचे आपको इन हैंड सैलरी, मतलब मंथली आपके हाथ में कितने पैसे क्रेडिट होते हैं सारे एक्सपेंसेस को हटा के, वो यहाँ पे आपको फिल करना है। अब देखिए यहाँ पे आपको ये जो सारा इंफॉर्मेशन पूछा जा रहा है, सारे इंफॉर्मेशन को आपको अच्छे से फिल करना है और उसके बाद आपको नीचे वेरीफाई विथ ओटीपी वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। अब देखिए, आप जैसे ही वेरीफाई विथ ओटीपी पे क्लिक करते हैं, आपके नंबर पे कोटक महिंद्रा बैंक एक ओटीपी सेंड करता है।
तो यहाँ पे आप अपना ओटीपी कंप्लीट फिल करेंगे, टर्म्स एंड कंडीशन पे क्लिक करेंगे और उसके बाद आप नीचे वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। तो मोबाइल नंबर को ओटीपी के साथ वेरीफाई करने के बाद अगली स्टेप के अंदर यहाँ पे आपका पैन कार्ड का डिटेल्स पूछा जाता है। तो इंटर पैन में आप अपना कंप्लीट पैन नंबर फिल करेंगे, दोबारा से इसे आप यहाँ से कंटिन्यू कर देंगे। अब जैसे ही यहाँ पे आप अपनी पैन कार्ड का नंबर फिल करते हैं, नीचे आपसे पूछा जाता है कि आपको अपना एड्रेस यहाँ पे मैनुअली फिल करना होगा। यहाँ पे इसने हमारा जो एड्रेस है हमारे आधार कार्ड से डिटेक्ट किया है। अगर आपका एड्रेस नहीं आता है तो यहाँ पे आप मैनुअली अपना एड्रेस भरेंगे और उसके बाद यहाँ पे आप इसको कंटिन्यू कर देंगे। तो आप जैसे ही अपनी पैन कार्ड इंफॉर्मेशन यहाँ पे कंप्लीट फिल करते हैं, अगले स्टेप के अंदर यहाँ पे आपको अपना एड्रेस फिल करना है। अब एड्रेस में आपको क्या भरना है वो हम आपको बता देते हैं। आपके आधार कार्ड में जो एड्रेस है वो भरना कंपलसरी नहीं है, बल्कि आप जहां पे भी रहते हो, करंट आपका जो भी रेसिडेंशियल हो, यहां पे आप उसका एड्रेस यहां पे कंप्लीट फिल करेंगे। इसमें आपको current address one, current address two, current address three दिखाई दे रहा है। साथ में आपको पिन कोड, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट वगैरह सब कुछ देखने को मिलता है। अपने एड्रेस को यहाँ पे अच्छे से भरना है और उसके बाद आप नीचे कंटिन्यू वाले आइकन पे क्लिक कर देंगे। तो एड्रेस वाला सेक्शन वेरीफाई करने के बाद एक लास्ट स्टेप बचता है जिसमें आपको अपना वर्क डिटेल फिल करना है। अब इसमें आपको कंपनी नेम पूछा जा रहा है। अगर आपने सैलरी सेलेक्ट किया होगा तो आप अपना कंपनी का नाम, आपका वहां का क्या वर्क ईमेल आईडी और यहाँ पे आपका सैलरी किस बैंक अकाउंट के अंदर क्रेडिट होगा, ये तीनों इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे फिल करना होता है। वही अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड होते हैं तो यहाँ पे आप अपना बिजनेस का नाम, उसके बाद यहाँ पे आपकी कौन सी बैंक में करंट अकाउंट है, ये सब आपसे पूछे जाते हैं और सिंपली आप इसे यहाँ से कंटिन्यू कर देंगे। तो सारे स्टेप्स को कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे आपको लोन का ऑफर दिखाया जाएगा कि हम आपको इतना लोन यहाँ पे ऑफर करते हैं। हमारे केस में आप देख सकते हो सात लाख पचासी हजार पांच सौ अठहत्तर रुपए यहाँ पे लोन हमें अप्रूव किया गया है, इतना लोन हमें दिया जाएगा। यहाँ पे हम पचास हजार से लेके सात लाख पचासी हजार रुपए के लोन के बीच में अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे टेनर का भी ऑप्शन मिलता है, कितने टाइम में हम अपना लोन वापस करना चाहते हैं, तो यहाँ पे आप वो टाइम पीरियड सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका जो ईएमआई बनेगा मंथली वो भी आपको यहाँ पे बताया जाएगा और इस लोन के ऊपर आपको 11.75% पर एनम के हिसाब से आपको यहाँ पे इंटरेस्ट पे करना होगा। तो सारा चीज एक बार आप अच्छे से कंफर्म हो पाएंगे और उसके बाद यहाँ पे आप प्रोसीड करेंगे। प्रोसीड करेंगे तो एक लास्ट स्टेप होता है जिसके अंदर यहाँ पे आपको अपनी नेट बैंकिंग के द्वारा अपनी अकाउंट वेरीफाई कराना होता है, नहीं तो यहाँ पे आपको अपनी बैंक अकाउंट की स्टेटमेंट लास्ट तीन महीनों का यहाँ पे अपलोड करना होता है। जैसे ही आप ये डॉक्यूमेंट अपलोड कर पाएंगे आपका लोन यहाँ पे सक्सेसफुली सैंक्शन हो जाएगा। केवाईसी डॉक्यूमेंट में बस आपको अपनी आधार कार्ड और पैन कार्ड सबमिट करना है और यहाँ पे जो पैसे हैं डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट के अंदर क्रेडिट हो जाएंगे। तो दोस्तों बहुत ही सिंपल है kotak mahindra bank से personal loan लेना। इस वीडियो के अंदर हमने आपको ए टू जेड प्रोसेस बता दिया है। अब देखो आगे हमें लोन की रिक्वायरमेंट नहीं है, जस्ट मैं आपको ये वीडियो डेमो पर्पस के लिए बनाया हूँ। अगर आपको आगे कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। हमें उम्मीद है कि kotak bank से कैसे लोन अप्लाई करना है हमने आपको ए टू जेड प्रोसेस बताया है।
इस वीडियो को हम यहीं पे खत्म करते हैं, मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Take care, have a good day.